हाई दोस्तों कैसे हैं आप सभी में डॉक्टर अन्व्यास फिर सबने यूट्यूब चल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूँ मैं आ गया हूँ एक्सपोर्ट इंपोर्ट डोक्युमेंटेशन के सेकेंड मोस्ट इंपोर्टेंट क्योशन पर अब यहाँ पर एक बात और ध्यान से बताता हूँ यहाँ पर सब्जेक्ट है एक्सपोर्ट इंपोर्ट डोक्युमेंटेशन तो आप इस द्वन्द में न रहें या इस गलत फेमी में न रहें कि यहाँ पर कॉपी भरने पर आपको बहुत ज़्यादा नंबर मिलने वाले हैं ज़्यादा पॉइंट से अपनी मर्जी से नहीं कर देने यहाँ याद रखिएगा यहाँ पर जो बात है वो क्लियर होगी कंसेप्ट बेस पर होगी आप एक्स्ट्रा एड़ अपनी मर्जी से पुट आन मत कर दीजेगा वो गलत हो जाएगा क्योंकि यह डोक्युमेंटेश रखता है यूजवली तो एडमेट कार्ट से काम हो जाता है लेकिन डाउट होता है आजकल तो डवी विद्यारती तो पता नहीं वेट रहे हैं नहीं वेट रहे होंगे हैं ना इसा मेरा मानना है सभी मानदार बच्चे सभी पढ़ने वाले बच्चे क्योंकि यहाँ पर सेक तो उसका क्या प्रोसेस रहने वाला है और मेरे पास सारे इसमें माना गया है कि एक्सपोर्ट लाइसेंस है और क्या माना गया है कि आप किसके द्वारा बेज रहे हैं शिप के द्वारा बेज रहे हैं यहाँ पर एयरपोर्ट प्रोसीजर नहीं बोला है ना यहाँ पर क्या बोला है shipment procedure तो सबसे पहले क्या होता है जदि मैंने को shipment बेजना है तो एक जगे होगी वो reserve करानी होगी कि यह कुरसी हमारी है मतलब यह जगे हमारी है यहां पर हम उमारा shipment आएगा हमारा container आएगा आपको इसको load करना है यह हमारी shipment company से बात होगी इसके अलावा हमको insurance भी कराना होता है मुझी में second point आ जाता है कि insurance करा लिया हमने reservation कर लिया insurance करा लिया इसके बाद हमारा जो माल है इसको हम transportation की विवस्ता करते हैं कि अब इसको port तक कैसे ले जाना है तो shipment का पहला point तो होगा कि हमने रिजर्व करा ली space उसके बाद हम क्या करेंगे अपना इंटरनल ट्रांस्पोर्टेशन यानि पोर्ट तक फैक्टरी से पोर्ट तक कैसे जाएगा और उसके बाद जो shipping document होंगे यह काम करेंगे अब यह वाला point काफी interesting है कि shipping document कौन-कौन से होंगे आगे जाके इन वीडियो में आपको इसका अंसर भी मिल जाएगा फिर हम कस्टम क्लियरेंस का भी काम करेंगे कस्टम क्लियरेंस का मतलब कि हम वह product कराइंगे कि कहीं उसके अंदर कोई ऐसा प्रदार तो नहीं जारा जो भारत के लिए ज़्यादा जरूरी हो या वह अवेध हो है ना illegal हो तो उसको कस्टम क्लियरेंस बोलते हैं वह क्लियरेंस का काम कराती है उसको क्लियरेंस बोलते हैं फिर उसके बाद हम काटिंग आडर अपनी प्रिपैर करते हैं कि अब इसके अंदर 40 काटून 50 काटून 100 काटून इकते जाने वाले उसके बाद हम कस्टम का examinations हो गयाएगा जब कस्टम क्लियरेंस होता था विसे examination महीं पर पैरलल हो जाता है लेकिन लास्ट में आपको export order बनाना होता है कि यह particular जब हमने कस्टम क्लियरेंस की उसके अंदर रिपोर्ट लग गई एक्सपोर्ट का license लग गया उसका bill लग गया letter of credit लग गया insurance certificate लग गया यह सारे point याद रखना insurance certificate लग गया और उसके बाद हमने export का एक order बना लिया कि हाँ यह सारी चीज़ें इसके अंदर लगी इसकी 6-7-7 copy लगती है exit तो बदलती रहती है जितना मेरे को best knowledge था उस समय पांच copy लगती थी अब बदल गया एक लाल पीली हरी ऐसे वाइट और क्रीम कलर की ऐसे ऐसे 5-6 copy हुआ कर दी थी अभी शाय से थोड़ा बदल गया क्योंकि मैं थोड़ा सा भी एक्सपोर्ट के प्रैक्टिकल लाइस से रचने में लेकिन पाँच copy तो मीनिममर है उसके बाद होने के बाद नहीं पर एक्सपोर्ट बनने के बाद हम क्या करते थे एक शीप और करते यह निए एक सीटिक और का मतलब कि के पास जाएगा कि आप परटिकूलर का रिते गूलर कंटेनर में पर्टिकूलर इत्ते कार् इन सब का combination होता है जिसके अंदर A to Z सारी की सारी information होती है nut shell के अंदर कितने काटून है इस quality के specification के इस party के इस party को देने है इन हिसाब ने इसका custom clearance करा है यहाँ पर यह export का license यह रहा यह सारी की सारी चीज़े bill of lading में लिखी भी होती है वो कब पैसा देगा कितना पैसा देगा यह नहीं लिखा होता कितना amount का product है यह लिखा होता है ठीक है और mats receipt का मतलब कि आपने जो चड़ा दिया है माल या ship के जो captain है उसने approve कर दिया है तो मैट receipt में आ जाता है आपका ठीक है तो यह बहुत सिंपल जैसे वह माल यहां पर खतम हो जाता है इसमें insurance का certificate भी add-on करना होता है यह सारे point आपको याद रखने यानि कि यदि मुझे माल यहां से भेजना है तो सबसे पहले क्या करना होगा सबसे पहले एक reserve करानी होगी जगे फिर arrangement करना होगा मेरा माल factory से port तक जाए फिर port पर जाने के बाद इसको अब लोड कराना होगा port पर ship पर उससे पहले मेरे को कुई documents प्रिपेर करने होगे लाइक insurance का certificate प्रिपेर करना होगा custom का मेरे को clearance लेना होगा उसके अलावा बिल ओफ लेडिंग उसके अंदर जमा होगा इसके अलावा मैट रिसिप भी जमा होगी इसके अलावा custom clearance लेने के बाद मेरे को जो necessary documents होते हैं प्रिपेर कियाने होते हैं लाइक इंस्वर्ण सर्टिफिकेट एनोसी भी हो सकता अगर कोई harmful product हो है ना और अगर कोई दवाईया होती है तो उनका container अलग होता है दवाईयों का container में जो cold पर रखी जाती है उनके container के उनकी फ्राइट भी ज्यादा होती है उनमें एक particular temperature set होता है जिसके द्वारा वो दवाईया खराब नहीं होती हो सकता पूरा का मतलब container ही मतलब AC का होता है आप यह समझ लीजे है ना फिर कोट कार्ट कार्ट में कोई डाल रहे हैं तो कार्ट करी जाती है और कस्टम क्लियरंस तो आप समझ ही गए और examination क्लियरंस के बाद मिलता है उपर नीचे थोड़ा सा कमला बोलते हैं अपनी सीरीज आगे बढ़ाते हैं जैहिन कि अ हुआ है ुआ है।